दोस्तों सैमसंग दुनिया का one of the biggest smartphone brand है, जो कि अपने बहुत ही अच्छे कैमरे की क्वालिटी, डिस्प्ले की quality, Knox security, one UI और अपनी ब्रांड वैल्यू के लिए वेल नोन है। तो अगर आप भी अभी के टाइम पे थर्टी थाउजेंड के बजट में कोई सा एक बेस्ट नॉन चाइनीज सैमसंग का ही स्मार्टफोन ढूंढ रहे हैं, तो मैंने आज आपके लिए इस बजट रेंज में आने वाले पांच बेस्ट और लेटेस्ट सैमसंग स्मार्टफोन को सेलेक्ट किया है, जिन्हें आपको अभी के टाइम पे ट्वेंटी से थर्टी थाउजेंड के बजट में जरूर कंसिडर करना चाहिए। बाकी देखो, बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट नंबर फिफ्थ पे जो स्मार्टफोन आता है वो आता है सैमसंग की तरफ से गैलेक्सी F54। दोस्तों अगर आपको अभी के टाइम पे ट्वेंटी से ट्वेंटी टू थाउजेंड के बजट में कुछ एक अल्टीमेट लेवल का सैमसंग स्मार्टफोन चाहिए तो F54 एक अच्छी चॉइस है। जब ये लॉन्च हुआ था तब तीस हजार के आसपास सेल हो रहा था, अभी प्राइस ड्रॉप के कारण आपको ट्वेंटी टू थाउजेंड के आसपास मिल जाएगा। और इसी बजट में सैमसंग की ही तरफ से गैलेक्सी A34 और A25 को भी कंसिडर किया जा सकता है। हालांकि उन दोनों स्मार्टफोन में जो फ्रंट डिस्प्ले वाला डिजाइन है ना, वो ड्रॉप नॉच वाला है और I P sixty seven का सर्टिफिकेशन मिलता है A34 में। बात कर लेते हैं F54 के स्पेक्स की, तो यहाँ पर सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस की फुल एच डी प्लस वाली एमोलेड डिस्प्ले मिल जाएगी, पंच होल वाला डिजाइन मिलने वाला है, वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलेगा। यहाँ पर सैमसंग की तरफ से एक्सिनोस थर्टीन एटी वाला प्रोसेसर मिलता है। हेवी गेमिंग के लिए तो नहीं है ये प्रोसेसर, पर आप यहाँ पर नॉर्मल से थोड़ी बहुत मीडियम लेवल तक की गेमिंग कर पाएंगे और अच्छी परफॉर्मेंस निकाल के देता है। सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलने वाली है, जो कि ट्वेंटी फाइव वोट के चार्जिंग स्पीड पे वर्क करती है। सैमसंग के किसी भी स्मार्टफोन में अभी के टाइम पे चार्जर अवेलेबल नहीं है, तो आपको अलग से चार्जिंग अडेप्टर परचेस करना पड़ेगा। बात करूँ कैमरे की, तो ट्रिपल कैमरा सपोर्ट है। प्राइमरी वन हंड्रेड एट मेगापिक्सल का है, दूसरा एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और तीसरा टू मेगापिक्सल का है। फ्रंट में थर्टी टू मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिल जाएगा। सबसे अच्छी बात, स्मार्टफोन के मेन कैमरा और फ्रंट सेल्फी कैमरा दोनों से आप फोर के तक की वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। और सैमसंग का स्मार्टफोन है तो कैमरे की क्वालिटी भी यहाँ पर अच्छी मिल जाती है। बाकी सैमसंग के नौ सौ सिक्योरिटी मिलेगी, चार साल तक के मेजर ओएस अपडेट्स भी मिल जाएंगे। और अगर फाइनली बात करूँ प्राइसिंग की, तो स्मार्टफोन का eight plus two fifty six GB ROM वाला वेरिएंट ट्वेंटी टू ट्रिपल नाइन में मिलने वाला है। अभी बात कर लेते हैं लिस्ट में नंबर फोर्थ पे जो स्मार्टफोन आता है वो आता है सैमसंग की तरफ से गैलेक्सी F55 और सैमसंग की तरफ से गैलेक्सी M55। इन दोनों स्मार्टफोन में स्पेसिफिकेशन ऑलमोस्ट सेम देखने को मिल जाती है और दोनों स्मार्टफोन रिसेंटली लॉन्च हुए हैं। आप किसी भी स्मार्टफोन के साथ जा सकते हैं। F55 Flipkart में अवेलेबल है, M55 Amazon में। बात कर लेते हैं F55 के स्पेक्स की, तो यहाँ पर सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस की फुल एच डी प्लस वाली एमोलेड डिस्प्ले मिलने वाली है, पंच होल वाला डिजाइन मिल जाएगा, वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर यहाँ पर मिलने वाला है। बात करूँ परफॉर्मेंस की, तो क्वालकॉम की तरफ से स्नैपड्रैगन सेवन जेन वन वाला प्रोसेसर मिल जाता है। स्मार्टफोन एंड्रॉइड फोर्टीन पे आता है और चार साल तक यहाँ पर मेजर ओएस अपडेट्स मिलेंगे। बाकी फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी और फोर्टी फाइव वोट का चार्जिंग सपोर्ट मिल जाता है। बात करूँ कैमरे की, तो बैक में ट्रिपल कैमरा सपोर्ट मिलेगा। प्राइमरी फिफ्टी मेगापिक्सल का है, दूसरा एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, तीसरा टू मेगापिक्सल का और फ्रंट में फिफ्टी मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिलेगा। यहाँ पर भी आपको फ्रंट एंड बैक दोनों ही कैमरे से फोर के तक की वीडियो रिकॉर्ड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। बाकी डुअल स्पीकर्स भी दिए गए हैं, सैमसंग के नौ सौ सिक्योरिटी और इस स्मार्टफोन का best variant eight plus one twenty eight GB ROM वाला ट्वेंटी फोर ट्रिपल नाइन में मिलेगा। अभी बात कर लेते हैं लिस्ट में नंबर थर्ड पे जो स्मार्टफोन आता है वो आता है सैमसंग की तरफ से गैलेक्सी A35। दोस्तों अगर आप थर्टी थाउजेंड के बजट में कोई सा एक मिड रेंज फ्लैगशिप लेवल का सैमसंग स्मार्टफोन ढूंढ रहे हैं तो a35 एक अच्छी चॉइस है और रिसेंटली लॉन्च हुआ है, कंसिडर किया जा सकता है। यहाँ पर 6.6 इंचेस की फुल एच डी प्लस वाले एमोलेड डिस्प्ले मिलेगी, पंचोल वाला डिजाइन मिलने वाला है, 1000 निट्स की पिक ब्राइटनेस और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाएगा। बात करो परफॉर्मेंस की तो एक्सिनोस 1380 वाला प्रोसेसर मिलता है, स्मार्टफोन एंड्रॉइड 14 पे आता है और यहाँ पर भी चार साल तक के मेजर ओएस अपडेट्स मिलेंगे। बाकी 5000 थाउजेंड एमएएच की बैटरी ट्वेंटी फाइव वोल्ट का चार्जिंग सपोर्ट मिल जाएगा। बात करो कैमरे की तो बैक में ट्रिपल कैमरा सपोर्ट है, fifty plus eight plus five megapixel का और फ्रंट में थर्टीन मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिल जाएगा। फोर के तक के वीडियोस फ्रंट एंड बैक दोनों ही कैमरे से आप रिकॉर्ड कर पाएंगे। उसके साथ साथ awesome photography, photo remaster, background blur जैसे फोटोग्राफिक मोड्स भी दिए गए हैं। डुअल स्पीकर्स भी मिल जाएंगे। सैमसंग के नॉइस सिक्योरिटी के साथ साथ I P sixty eight का सर्टिफिकेशन भी मिलता है और स्मार्टफोन का eight plus one twenty eight GB ROM वाला वेरिएंट करंटली थर्टी ट्रिपल नाइन में आपको मिल जाएगा। उसके बाद बात कर लेते हैं लिस्ट में नंबर सेकंड पे जो स्मार्टफोन आता है वो आता है Galaxy S twenty one F E. No doubt दोस्तों स्मार्टफोन थोड़ा सा पुराना हो चुका है, पर स्टिल अगर आपको थर्टी थाउजेंड के बजट में अभी के टाइम पे कोई सा अल्टीमेट लेवल का कैमरा स्मार्टफोन चाहिए या फिर फ्लैगशिप सैमसंग का स्मार्टफोन चाहिए तो एस ट्वेंटी वन एफ ई एक अच्छी चॉइस है। अपडेट की थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि ये smartphone out of the box Android twelve पे आता है और एंड्रॉइड 15 तक के ही अपडेट मिलने वाले हैं। अभी मतलब एक अपडेट और बचा है। बात कर लेते हैं स्पेक्स की तो 6.4 इंचेस की फुल एच डी प्लस वाली डायनेमिक एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है, स्लिम बेजल्स के साथ आता है, वन ट्वेंटी एच के यहाँ पर रिफ्रेश रेट मिल जाएगा। बात करो परफॉर्मेंस की तो स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट वाला प्रोसेसर मिलता है, स्मार्टफोन एंड्रॉइड 12 पे आता है, फोर्टी फाइव हंड्रेड एम एच की बैटरी और ट्वेंटी फाइव वोल्ट का चार्जिंग सपोर्ट मिलेगा। बात करो कैमरे की तो बैक में ट्रिपल कैमरा सपोर्ट मिलेगा, प्राइमरी ट्वेल्व मेगापिक्सल का, दूसरा ट्वेल्व मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और तीसरा एट मेगापिक्सल का three X telephoto zoom lens है। फ्रंट में भी थर्टी टू मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिलता है। बात करो कैमरे की क्वालिटी तो अंडर थर्टी थाउजेंड के बजट में स्टील यहाँ पर one of the best camera देखने को मिल जाता है। बाकी I P sixty eight का सर्टिफिकेशन मिलेगा, स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाएंगे ए के जी की तरफ से। और अगर फाइनली बात करो प्राइसिंग की तो स्मार्टफोन का eight plus one twenty eight GB ROM वाला वेरिएंट ट्वेंटी सेवन ट्रिपल नाइन में मिलता है। उसके बाद फाइनली बात कर लेते हैं हमारे लिस्ट नंबर वन पे जो स्मार्टफोन आता है वो आता है सैमसंग की तरफ से गैलेक्सी एस ट्वेंटी थ्री एफ ई। दोस्तों ये जो स्मार्टफोन है ना अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ था और पचास हजार के आसपास लॉन्च हुआ था, पर अभी प्राइस ड्रॉप के कारण आपको थर्टी थ्री ट्रिपल नाइन के आसपास मिल रहा है। नो डाउट अच्छी प्राइसिंग में अवेलेबल है। थोड़ा सा अगर आप बजट बढ़ा सकते हो तो अभी के टाइम पे एक बहुत ही अच्छी चॉइस रहने वाली है। बाकी अगर आप थोड़ा सा वेट कर सकते हैं तो आने वाली बीबीडी सेल में यह स्मार्टफोन आराम से अंडर थर्टी थाउजेंड के आसपास भी मिल सकता है। बाकी बात कर लेते हैं स्पेक्स की तो 6.4 इंचेस की फुल एच डी प्लस वाली डायनेमिक एमोलेड डिस्प्ले मिल जाएगी जो कि वन ट्वेंटी एच के रिफ्रेश रेट पे वर्क करती है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिलने वाला है। बात करो परफॉर्मेंस की तो सैमसंग का ही एक्सिनोस 2200 वाला प्रोसेसर मिलता है, स्मार्टफोन एंड्रॉइड 13 पे आता है। फोर्टी फाइव हंड्रेड एम एच की बैटरी मिल जाएगी जो कि ट्वेंटी फाइव वोल्ट की चार्जिंग स्पीड को सपोर्ट करती है। बात करें कैमरे की तो बैक में ट्रिपल कैमरा सपोर्ट मिलेगा, प्राइमरी फिफ्टी मेगापिक्सल का है, दूसरा ट्वेल्व मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और तीसरा एट मेगापिक्सल का टेलीफोटो जूम लेंस है। यहाँ पर टेन मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिल जाएगा।
एट के तक की मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्ड करने का ऑप्शन मिलता है। फ्रंट एंड बैक दोनों कैमरे से आप फोर के तक की वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे और इवन फोर्टी थाउजेंड तक के बजट में भी यहाँ पर one of the best camera मिलता है। I P S state का सर्टिफिकेशन मिल जाएगा, स्टीरियो स्पीकर्स मिलेंगे एकेजी की तरफ से और स्मार्टफोन का base variant eight plus one twenty eight GB ROM वाला करंटली थर्टी थ्री ट्रिपल नाइन में मिलता है। प्राइसिंग तो इसको थोड़ी बहुत फ्लक्चुएट होती रहती है, कभी सैंतीस अड़तीस हजार के आसपास रहता है। अभी के टाइम पर अगर आप परचेस करते हैं इंक्लूडिंग बैंक ऑफर तो थर्टी टू थाउजेंड के आसपास ये स्मार्टफोन मिलता है। और अगर आप वेट करेंगे सेल का तो बीबीडी सेल में ये स्मार्टफोन आराम से अंडर थर्टी थाउजेंड के आसपास भी आ सकता है। बाकी दोस्तों आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए सब्सक्राइब।